Hello students, good morning to you. Class tenth में हम लोगों ने इक्वेशन पढ़ा था uh, और 3.1 फिनिश करा था। आज हम लोग स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट 3.2। उसमें हम लोग टू वेरिएबल्स का इक्वेशन सॉल्व करना सीखेंगे। तो uh, मैं पेज नंबर 49 पे 3.2 आप लोग देख लेना, अपनी बुक ओपन कर लो। ये क्वेश्चन है वन। तो मैं क्वेश्चन के साथ साथ थ्योरी भी बताता चलूँगा सो that कि आप लोगों को ज़्यादा क्लैरिटी आएगी। पहला क्वेश्चन है, ten students of a class X took part in mathematics quiz. If the number of girls is four more than number of boys, find the number of boys and girls who took part in the quiz. इसमें ये क्वेश्चन कह रहा कि जो गर्ल्स का नंबर है वो चार ज़्यादा है बॉयज़ से, ठीक है ना। तो अब बताओ, नंबर फाइंड करना है बॉयज़ और गर्ल्स का। तो देखो स्टूडेंट्स, यहाँ पे आ, मैंने क्या किया है, नंबर ऑफ गर्ल्स आप एक्स मान लो, बॉयज़ को वाई मान लो, ठीक है ना। तो एक्स प्लस वाई दोनों मिला के टेन है क्योंकि दस बच्चे गए थे, ठीक है। और दूसरा क्वेश्चन ये है, जो लड़कियों की संख्या है, ठीक है ना, तो मतलब लड़कियों की संख्या में से लड़कों का माइनस करोगे आप तो फोर मिलेगा। तो यहाँ पे आपको दो इक्वेशन मिलते हैं, ठीक है। पहला क्या है, आ, उस क्विज में पार्टिसिपेट करने के लिए दस बच्चे गए थे, दस बच्चे मतलब लड़के और लड़कियाँ मिला के दस बच्चे हो गए, ठीक है। दूसरा उसका कंडीशन ये है कि लड़कियाँ ज़्यादा थीं, तो मतलब लड़कियों में से लड़कों को माइनस करोगे तो कितनी ज़्यादा, फोर। तो आपको ये दो इक्वेशन मिल गए, पहला ये, दूसरा ये, ठीक है। तो इसी के बेस पे आप क्या करोगे, x plus y equals to ten, ये देखो पहला कंडीशन हो गया, ये देखो दूसरा कंडीशन हो गया, x minus y equals to four. तो बच्चों इसके बेस पे टेबल बनाओ, पहले इसके बेस पे टेबल बनाओ, तो x प्लस वाई का टेबल बनाओ। तो अगर x की वैल्यू फोर है तो y क्या होगा कि दोनों को वैल्यू मिलकर टेन हो जाए, सिक्स होगा। ऐसे ही अगर x सिक्स है तो y फोर होगा, ये दोनों पाँच पाँच होंगे तो इक्वल हो जाएगा। सिमिलरली आप दूसरा टेबल बनाओ, x माइनस वाई की वैल्यू फोर हो, इसका मतलब x की वैल्यू आठ होगी या तो y की चार होगी, ठीक है ना। X की वैल्यू छः होगी तो y की वैल्यू टू होगी, x की वैल्यू सेवन होगी तो y की वैल्यू, मैं टेबल मतलब ये ऐसे बनाते हैं कि देखो इस कंडीशन को सेटिस्फाई करने वाली x और y की वैल्यूज पुट करते हैं, ठीक है ना। तो आपने ये टेबल बना दी। अब क्या करोगे स्टूडेंट्स आप लोग, इसका एक ग्राफ बनाओ। जो आपने पॉइंट यहाँ पे दिखाए हैं ना पहले four six six four five five, तो देखो फोर सिक्स ये मैं इसको पेन को फोर सिक्स मैंने दिखाया, सिक्स फोर दिखाया और फाइव फाइव दिखाया, तो ये एक लाइन बनी हमारी और दूसरे पॉइंट्स की ये लाइन बनी। ये दोनों इंटरसेक्ट करेंगे सेवन थ्री पे, ठीक है ना, मतलब एक्स की वैल्यू सेवन होगी और वाई की वैल्यू थ्री होगी, तो इसमें इंटरसेक्ट करेंगे तो यही वैल्यू हो गई। अब इसको क्रॉस चेक भी कर लो, सेवन गर्ल्स तीन बॉयज़, टोटल दस बच्चे, इनका डिफरेंस है चार है, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग इसको क्रॉस चेक कर सकते हो। दूसरा क्वेश्चन आप लोग सॉल्व करना, मैंने सॉल्व कर दिया है, वीडियो पॉज करके देख लेना आप लोग। ये आ, उसमें five x plus seven है फिफ्टी है, दूसरा कंडीशन है seven x plus five है फोर्टी सिक्स है, तो आप लोग सॉल्व करना, आसान क्वेश्चन है, हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं। ये मैंने उसका ग्राफ बनाया, उसका जो वैल्यू है ना वो आ जाएगा थ्री फाइव, उसका आंसर हो जाएगा थ्री फाइव, ठीक है। मतलब एक्स की वैल्यू थ्री हो जाएगी और वाई की वैल्यू फाइव हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं students. On comparing the roots A one upon A two, B one upon B two, C one upon C two, आप बताओगे कि uh, जो इक्वेशंस हैं वो इंटरसेक्ट कर रहे हैं या पैरेलल और कोइंसिडेंट हैं। बच्चों अगर दो लाइनें इंसिडेंट इंटरसेक्ट करेंगी मतलब कि उनका एक वैल्यू होगा यहाँ पे जो इंटरसेक्शन पॉइंट है, लेकिन अगर दो लाइन अगर पैरेलल होंगी तो वो कहीं नहीं कट करेंगी, तो उनका कोई वैल्यू नहीं होगा, वो कोइंसिडेंट कहलाएँगे, ठीक है ना। तो आप इससे देखो, अगर आ, इसको सॉल्व करने के लिए अगर A one upon A two equals to B one upon B two equals to C one upon C two है, तो इसका मतलब ये लाइंस पैरेलल हैं, ठीक है ना। अब केवल अगर इतना है A one upon A two not equals to B one upon B two, तब इसका मतलब ये होता है कि जो लाइन्स हैं इंटरसेक्ट कर रहे हैं उनकी कोई एक वैल्यू है, ठीक है। तो इसको मैंने सॉल्व किया आगे क्वेश्चन को, देखो जो पहला इक्वेशन है वो ये है, ठीक है, दूसरा इक्वेशन ये है। तो इसमें अगर ए की वैल्यू देखो आप लोग बच्चों तो फाइव है, बी की वैल्यू माइनस फोर है, सी की वैल्यू जो है एट है, ठीक है। मैं ए बी सी ऐसे लिख रहा हूँ। दूसरे इक्वेशन में क्या है, ए की वैल्यू मतलब ए टू की वैल्यू सेवन है, बी टू की वैल्यू सिक्स है, सी टू की वैल्यू माइनस नाइन है। अब देखो फाइव अपान सेवन और माइनस फोर अपान सिक्स ये इक्वल नहीं है, इसका मतलब कि जो ये इक्वेशंस है ना वो इंटरसेक्ट करेंगी और उनका एक यूनिक वैल्यू होगा, यूनिक वैल्यू होगा। इंटरसेक्ट करेंगी तो मतलब दो लाइन इंटरसेक्ट करती हैं तो जो पॉइंट पे इंटरसेक्ट करेंगी ना उनकी यूनिक वैल्यू होगी, ठीक है ना। तो यही पूछ रहा कि जो ये इक्वेशन है वो किस तरह के इक्वेशन है। यहाँ पे आपने देखा A one upon A two not equals to B one upon B two, so these lines intersect at a point, hence unique solution, एक इसका सोल्यूशन होगा, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
आ, इसका आप लोग बी पार्ट कर लेना, मैंने छोड़ दिया, मैंने सॉल्व नहीं करा उसको, प्रैक्टिस करना आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वही क्वेश्चन है, A one A two B one B two C one C two निकालो और फाइंड करो कि ये जो इक्वेशन है कंसिस्टेंट है या इनकंसिस्टेंट है। कंसिस्टेंट का मतलब ये होता है उनका कोई सलूशन है या उनका सलूशन नहीं है, ठीक है ना। सलूशन कब होगा? जब वो इंटरसेक्ट करेंगी या एक दूसरे पे लाई करेंगी। इनकंसिस्टेंट कब होगा? जब वो लाइंस पैरेलल होंगी, मतलब वो कभी मिलेंगी नहीं तो सोल्यूशन नहीं होगा, क्योंकि जिस पॉइंट पे क्रॉस होता है ना उस पॉइंट पे यूनिक सोल्यूशन होता है। अगर आप दो लाइंस ऐसी देखो जो कोइंसाइड करें, एक दूसरे के ऊपर हों, तो उनके इनफाइनाइट सोल्यूशन हो गए, क्योंकि हर पॉइंट पे ही एक दूसरे को कट कर रही हैं। लेकिन जो पैरेलल लाइंस होती हैं वो कहीं नहीं कट करेंगी, तो वो जो होती हैं इनकंसिस्टेंट होती हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर वन इसका देखते हैं, पार्ट वन क्वेश्चन नंबर थ्री का। देखो इसमें जो है ना ए वन की वैल्यू इस इक्वेशन में देखो तो क्या होगा, मैं A one A two B one B two ऐसे सीक्वेंस में लिख देता हूँ। ए वन की वैल्यू हो जाएगी इसमें थ्री, बी वन की वैल्यू हो जाएगी टू, सी वन की value minus five, A two की वैल्यू, सेकेंड इक्वेशन को देखो बच्चों आप लोग, ए टू की वैल्यू हो जाएगी टू, बी टू की माइनस थ्री, सी की सेवन, ठीक है ना। अब आप देखो three upon two is not equals to three upon two is not equals to two upon minus three. इसका मतलब ये हुआ कि जो है A one upon A two जो है not equals to B one upon B two, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो ये इक्वेशन है ये कंसिस्टेंट है, किसी न किसी लाइन पे इंटरसेक्ट करेगा, किसी न किसी पॉइंट पे इंटरसेक्ट करेगा और यूनिक सोल्यूशन होगा, ठीक है ना। ऐसे ही आप इसका सेकंड पार्ट देखना करना हो जाएगा बड़े आराम से। क्वेश्चन नंबर ये फोर्थ है, ये भी इक्वेशन दिया गया है, दो इक्वेशन दिए हैं। तो इसमें क्या होगा, इसमें ए की वैल्यू अब देखो वन है, ए वन वन है, बी वन वन है, सी वन फाइव है, ठीक है ना। आ, इसमें ए टू जो है टू है, इसी वाले की बात कर रहा हूँ, टू है, बी टू जो है टू है और सी जो है टेन है। तो इसमें क्या होगा स्टूडेंट्स, देखो अगर आप इसको सॉल्व करोगे ना तो A one upon A two equals to B one upon B two equals to C one upon C two, ऐसे ऐसे आ रहा है ये। तो इसका मतलब ये है कि जो ये लाइन है ना वो एक ही लाइन है, कोइंसाइड करेंगे एक दूसरे के ऊपर, तो उसके इनफाइनाइट सोल्यूशन होंगे, ठीक है ना।
ये लाइन जो है ना, वो जो बनाओगे आप लोग तो एक सिंगल लाइन ही बनेगी, ये लाइन बनेगी, उसके पॉइंट्स को ड्रॉ करोगे तो। तो वो दोनों लाइंस एक दूसरे पे ओवर ओवरलैप करेंगी तो उनके इनफाइनाइट सोल्यूशन होंगे। फॉर एग्जांपल अगर ये लाइन आप देखो, ये हर पॉइंट पे एक दूसरे को कट करे, मतलब एक दूसरे के ऊपर ही हैं, तो इनफाइनाइट सोल्यूशन हुआ। आ, आप लोग इसको क्वेश्चन को देख लेना पॉज करके, वीडियो कैसे सॉल्व हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन मैंने सॉल्व करा है, इसका ग्राफ भी बनाया है, इसका आंसर टू टू हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से मैं उम्मीद करता हूँ बच्चों कि आप लोगों को ये आ, समझ में आया होगा। इसमें दो सवाल और एक्स्ट्रा पड़े हैं, आप लोग उनको प्रैक्टिस करना, और कुछ डाउट होगा तो मुझे कमेंट बॉक्स में मैसेज करना, पिंग करना, और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना चैनल, सो that कि जो नेक्स्ट वीडियोज़ हैं आपके पास मिलते रहें। Thanks for watching this video, thank you, जय हिंद।